नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। लवकुश नगर थाना प्रभारी ने अपने स्टाफ की हौसला अफजाई और सम्मान के साथ की नए साल की शुरुआत। छतरपुर जिले के लवकुश नगर थाना प्रभारी राजेश बंजारे ने अलग ही अंदाज में नए साल की शुरुआत अपने समूचे थाना स्टाफ के साथ की। थाना प्रांगण में अकटोहा और पठा चौकी के अलावा लवकुश नगर थाने का स्टाफ मौजूद रहा और इस दरमियान थाना प्रभारी ने स्टाफ की जमकर हौसला अफजाई करते हुए उन्हें नव वर्ष की शुभकामनाएं दी। इतना ही नहीं, सभी स्टाफ के लोगों को पुष्पगुच्छ और उपहार भी भेंट किया। वहीं उन्होंने बताया कि 11 दिन पहले जब उन्हें थाने का प्रभारी मिला था तब 127 मामले थाने में लंबित थे और महज 11 दिन में पूरे स्टाफ की मेहनत और सहयोग से अब महज 42 मामले पेंडिंग रहे हैं। ये सब स्टाफ की टीम स्पिरिट से ही संभव हो सका है।
हमारा जो स्टाफ है ये चौबीस घंटे काम करता है, साल में तीन सौ पैंसठ दिन काम करता है। इनके मोटिवेशन के लिए, इनके स्वस्थ रहने की कामना के लिए और ये अच्छा काम करें, इसलिए हमने इनको सम्मानित किया है। हम seven seven point five one percent पे आ गए, पैंतीस परसेंट से। तो स्वाभाविक दिन रात इन्होंने मेहनत की है और इनकी मेहनत के फलस्वरूप आज हम पेंडेंसी को दूर कर पाए। कि जनता स्वस्थ रहे, निडर रहे, निर्भीक रहे और जब हमारी ज़रूरत पड़े कभी भी कॉल कर रहे, हम हाजिर रहेंगे।
थाना प्रभारी राजेश सिंह बंजारे के द्वारा स्टाफ की इस हौसला अफजाई और सम्मान से आरक्षक से लेकर एसआई तक न सिर्फ गौरवान्वित थे, बल्कि अपने अधिकारी के इस व्यवहार से उनकी कार्य क्षमता में नई ऊर्जा का संचार भी हुआ। लवकुशनगर थाना क्षेत्र के जनता को थाना प्रभारी के नववर्ष की शुभकामनाएं देते हुए कहा कि आप सब स्वस्थ रहे, निडर और निर्भीक रहे। जब भी आपको जरूरत पड़ेगी लवकुशनगर पुलिस आपके साथ खड़ी रहेगी। छतरपुर से राजेंद्र सिंह की report, BCN news nagpur. BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।